हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं आप सबके लिए Aloevera Oil, जो हम सब की ज़रूरत है। आज के समय में हमारे बाल टूटते हैं, हमारे बाल झड़ते हैं, वैसे में चाहिए aloevera oil. Aloevera oil आपके बालों को चमकदार और लंबे और घने बनाते हैं। इसलिए आज हम लेकर के आए हैं आप सबके लिए Aloevera Oil, जिससे आपके बाल मजबूत होंगे, घने होंगे और लंबे होंगे। तो ये है हमारा नेचुरल एलोवेरा जो हमने लगाया है, मार्केट से ख़रीद कर हम नहीं बना रहे हैं। और इसे सबसे पहले हमने धो दिया है, धो करके उसे पोंछ लेना है और बहुत ही सावधानी से उसके किनारों को काट करके हटा लेना है, क्योंकि किनारों में जो हल्के हल्के कांटेदार होते हैं उससे आपके हाथ कट सकते हैं। सो एलोवेरा को हम लोग बहुत ही आराम से उसका जेल हम लोग निकाल सकते हैं और आप सभी के घरों में एलोवेरा पाया जाता है। सो इसका जेल निकाल करके मिक्सी में हम इसका पेस्ट तैयार करते हैं और उसके बाद जो भी ऑयल आप अपने बालों में यूज़ करते होंगे उस ऑयल को मिला करके आप बना सकते हैं। हम यहाँ पर कोकोनट हेयर ऑयल लिए हैं जो बिल्कुल प्योर होता है। आप चाहें तो कोकोनट का ऑयल लें या जो भी आप इस्तेमाल करते हैं उस ऑयल को आप यूज़ कर सकते हैं। सो हमने पेस्ट तैयार कर लिया है और जितना हमारा ये एलोवेरा जेल का पेस्ट है उतना ही हम तेल भी ले लेंगे। दोनों का नाप एक बराबर होना है और इसे हम, आप देख सकते हैं कि पैराशूट नारियल तेल है। सो हम इसे बनाएंगे और ये हमारा जो कढ़ाई है हमने गर्म करके रखा है, इसमें हम हल्का सा आप देख सकते हैं कि गोल मिर्च को डाले हैं। और ये गोल मिर्च जो है हमारे बालों में कई बार खुजली होती है, गर्मियों में पसीने हो जाते हैं, तो जब हम इस गोल मिर्च को डालते हैं तो इससे हमारे बालों की खुजलियाँ ख़त्म होती हैं और भी बहुत से फ़ायदे हैं। इसलिए एलोवेरा अगर आपके पास है तो Aloevera Oil बहुत ही लाभदायक होता है।
इसे लो फ्लेम पे ही बनाना है। और सबसे पहले हमने गोल मिर्च को थोड़ा सा हल्का सा भून लिया है, उसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने के बाद में ये एलोवेरा जेल को जो पेस्ट बना लिया उसको हमने डाल करके हल्का हल्का धीरे धीरे इसे चलाते रहना है लो फ्लेम पे, और बहुत ही आराम से ये तैयार हो जाता है। और इसके बाद हम इसे ठंडे होने के लिए रख देंगे। आप देख सकते हैं कि ऑयल बिल्कुल अब तैयार हो गया है और इसे हम छान लेते हैं। ठंडे होने के बाद इसे छान लेना है। सो फ्रेंड्स, ये हमारा तेल तैयार है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.